हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel it's GK Guruji में। आज मैं आपके लिए एक नई ट्रिक की वीडियो लेकर आया हूं, जिसमें मैं आपको वह सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा जो हर बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखें जिससे कि आपको वीडियो का पूरा फ़ायदा मिल सके। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे कि हमारी नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज जो मैं क्वेश्चन लेकर आया हूं वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होंगे और इनको मैं आपको ट्रिक के माध्यम से कराऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखें जिससे कि आपको पूरा बेनिफिट मिल सके और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर फंसेंगे। तो सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, किसी परीक्षा में अस्सी प्रतिशत छात्र हिंदी में उत्तीर्ण हुए तथा पचासी प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में उत्तीर्ण हुए तथा पचहत्तर प्रतिशत छात्र दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए, तो कितने प्रतिशत छात्र अनुत्तीर्ण रहे? तो सबसे पहले मैं आपको डायग्राम के थ्रू इसे समझा देता हूं। तो हमारे पास है, ये है हिंदी का पोर्शन। हिंदी के अंदर क्या हुआ है, अस्सी प्रतिशत छात्र जो है वो पास हुए हैं। और ये है इंग्लिश का पोर्शन। इंग्लिश के अंदर क्या हुआ है दोस्तों, पचासी प्रतिशत छात्र जो है वो पास हुए हैं। और ये है दोनों का पोर्शन यानी मिक्स पोर्शन। इसके अंदर क्या हुआ है, पचहत्तर प्रतिशत छात्र जो है पास हुए हैं। यानी ये वो छात्र है जो हिंदी के अंदर भी पास हुए हैं और इंग्लिश के अंदर भी पास हुए हैं। सबसे पहले ये तीनों परसेंटेज जो है वो हमारी या तो पास के अंदर होनी चाहिए या फिर फेल के अंदर होनी चाहिए। तो अब हमारे पास तीनों जो है पास के अंदर है, तो हमें क्या करना है दोस्तों, हिंदी के अंदर क्या है दोस्तों हमारे पास अस्सी प्लस इंग्लिश के अंदर क्या है दोस्तों, इंग्लिश के अंदर है हमारे पास पचासी प्रतिशत। और ये जो है ये दोनों के अंदर है, तो हम इसे क्या करेंगे दोस्तों, माइनस करेंगे पचहत्तर को, तो हमारे पास आ जाएगा दोस्तों, जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ गया नब्बे, यानी नब्बे प्रतिशत जो है वो क्या हुए हैं दोस्तों, पास हुए हैं। अगर सौ में से नब्बे प्रतिशत पास हुए हैं तो फेल कितने हुए हैं दोस्तों, दस प्रतिशत। ये क्या है, फेल हुए हैं। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा कि दस प्रतिशत जो है बच्चे फेल हुए हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन रूट तीन, दूसरी संख्या है दो रूट दो, तीसरी है तीन रूट चार, चौथी है चार रूट पाँच में सबसे बड़ी व छोटी संख्या ज्ञात करो। तो हमें बताना है कि इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है और सबसे छोटी संख्या कौन सी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो भी संख्याएं दी गई हैं उन्हें एक साइड में लिख लेना है। जैसे तीन रूट तीन, इसके बाद दो रूट दो, तीसरी संख्या है तीन रूट चार और चौथी संख्या है हमारी चार रूट पाँच। उसके बाद हमें क्या करना है, जो भी संख्याएं रूट के बाहर लिखी हुई हैं उनका हमें एल सी एम निकालना है। एल सी एम, यहाँ से एल सी एम होता है लीस्ट कॉमन मल्टीपल। जब हम इनका एल सी एम निकालेंगे तीन, दो, तीन और चार का, तो हमारे पास आ जाएगा बारह। उसके बाद हमें क्या करना है, उसके बाद जो भी रूट में संख्याएं दी गई हैं उन्हें एक तरफ लिख लेना है। जैसे रूट थ्री, उसके बाद है रूट टू, उसके बाद है रूट फोर, उसके बाद है रूट फाइव। अब हमें क्या करना है, एल सी एम को इस तीन से भाग देना है। हमारे पास कितना आ जाएगा चार, वो यहाँ पर लिख लेना है। इसी तरह से इस बारह को इस दो से भाग देना है और यहाँ पर पावर में लिख देना है। इसी तरह से एल सी एम को इस तीन से भाग देंगे, हमारे पास आ जाएगा चार। इसी तरह से इस बारह को जब हम चार से भाग देंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन। बस अब इसे हमें सॉल्व कर कर लिख देना है। जैसे अब हमारे पास यहाँ पर आ गया रूट के अंदर, जब तीन की पावर चार को हम सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा इक्यासी। यहाँ से हम जब इसे सॉल्व करेंगे दो की पावर छः को तो हमारे पास आ जाएगा चौंसठ। इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा दो सौ छप्पन। इसे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक सौ पच्चीस। अब हमें देखना है कि इसके अंदर सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो हमें स्पष्ट दिख रहा है कि सबसे बड़ी संख्या है दो सौ छप्पन रूट के अंदर। ये किसकी है, ये है तीन रूट चार की। तो इसका मतलब है हमारा जो सबसे बड़ी संख्या आ गई है वो है तीन रूट चार। उसके बाद पूछा गया है सबसे छोटी संख्या, तो सबसे छोटी संख्या है हमारे पास रूट के अंदर चौंसठ। चौंसठ। यहाँ से हमारा हो गया, ये सबसे छोटी संख्या हो गई दो रूट दो। इस तरह से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं।
दो की पावर दो सौ पचास, तीन की पावर एक सौ पचास, चार की पावर दो सौ, पाँच की पावर सौ में से सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें। तो हमें बताना है कि इनके अंदर सबसे बड़ी संख्या कौन सी है और सबसे छोटी संख्या कौन सी है। तो सबसे पहले दोस्तों हमें क्या करना है, जो संख्याएं दी गई हैं वो एक साइड में लिख लेनी है। जैसे दो की पावर दो सौ पचास, उसके बाद तीन की पावर एक सौ पचास, उसके बाद आता है हमारे पास चार की पावर दो सौ, उसके बाद आता है पाँच की पावर सौ। इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, जो भी पावरें दी गई हैं उनका हमें एच सी एफ निकालना है। H C F H C F क्या होता है दोस्तों, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। तो जब हम इनका एच सी एफ निकालेंगे तो हमारे पास इनका एच सी एफ आ जाएगा पचास। अब दोस्तों हमें क्या करना है, दो की पावर क्या लिखनी है हमें, पचास। अब दो की पावर पचास हमने लिख ली। इसी तरह से हम तीन की पावर पचास लिखेंगे और फिर लिखेंगे चार की पावर पचास और फिर पाँच की पावर पचास। अब दोस्तों हमें क्या करना है, इस पचास जो पावर है दो की, इसे ढाई सौ बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसे पाँच से मल्टीप्लाई करना होगा। क्या हो गया हमारे पास, पाँच से जब इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगी, दो की पावर दो सौ पचास। इसी तरीके से हमें तीन की पावर पचास यानी इस पचास को किससे मल्टीप्लाई करें कि हमारे पास एक सौ पचास आ जाए, तो हम क्या करेंगे, इसे करेंगे तीन से मल्टीप्लाई। इसी तरह से इस पचास को मल्टीप्लाई किससे करें कि हमारे पास दो सौ आ जाए, तो हम इसे करेंगे चार से मल्टीप्लाई। इसी तरह से इस मल्टीप्लाई इस पचास को मल्टीप्लाई करेंगे दो के साथ, हमारे पास आ जाएगा सौ। अब दोस्तों हमारे पास जो अंदर पावर आ गई है पचास पचास, वो सभी की क्या है, सेम है, इसीलिए हम उसे नेगलेक्ट कर देंगे। अब क्या लिखेंगे दोस्तों हम, दो की पावर पाँच, जो बाहर पावर है उसे लिखना है बस, और तीन की पावर तीन, चार की पावर चार और पाँच की पावर दो। बस अब इसे हमें सॉल्व करना है। दो की पावर पाँच क्या होता है दोस्तों, बत्तीस। दो की पावर पाँच जब सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा बत्तीस। तीन की पावर तीन को सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सताईस। चार की पावर चार सोल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा दो सौ छप्पन और पाँच की पावर दो हमारे पास आ जाएगा पच्चीस।
अब दोस्तों देखना है हमें कि इनमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी आई है, दो सौ छप्पन, यानी जो सबसे बड़ी संख्या हमारी होगी वो होगी चार की पावर दो सौ। और सबसे छोटी संख्या इनमें कौन सी है, इनमें सबसे छोटी संख्या है पच्चीस, तो सबसे छोटी संख्या वाली हमारी छोटी संख्या इनमें आ जाएगी पाँच की पावर सौ। ये क्वेश्चन देखने में जितना हार्ड था सॉल्व करने में उतना ही आसान है। एक बार आप खुद से प्रैक्टिस करेंगे तो आपसे ये आसानी से निकल जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दुकानदार दस रुपए में आठ पेन खरीदकर आठ रुपए में दस पेन बेचे तो हानि प्रतिशत ज्ञात करो। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमें जो रुपए दिए गए हैं उसे एक तरफ और जो क्वांटिटी है उसे एक तरफ लिख लेना है। ये हमारे पास क्या है, खरीद दस रुपए में आठ पेन खरीदता है। उसके बाद क्या है, आठ रुपए में दस पेन बेचता है। ये क्वांटिटी आ गई और ये आ गया उसका प्राइस, ये क्या है, बेच। उसके बाद हमें क्या करना है, सिंपली हमें यहां से उठाना है और इसे इससे मल्टीप्लाई करना है। इससे मल्टीप्लाई करेंगे हम तो हमारे पास आ जाएगा दोस्तों सो दस को दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा सौ, और इस आठ को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा चौंसठ। यानी सौ रुपये में वो खरीद रहा है और चौंसठ रुपये में बेच रहा है, तो उसे क्या हो रहा है दोस्तों, छत्तीस रुपये की हानि हो रही है। अब हानि प्रतिशत निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हानि प्रतिशत निकालने के लिए हम क्या करते हैं, जो भी हानि है उसे ऊपर लिखते हैं। उसके बाद जो भी खरीद मूल्य है, खरीद मूल्य क्या है हमारा सौ रुपये, तो उसे नीचे रखेंगे और मल्टीप्लाई में क्या कर देंगे सौ, ये सौ से सौ कट जाएगा। इसके बाद आ गया हमारे पास छत्तीस प्रतिशत हानि, यानी उसे छत्तीस प्रतिशत जो हुई है हानि हुई है। इस तरह के क्वेश्चन अक्सर ही एग्जाम में पूछे जाते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीस हजार रुपये का पांच प्रतिशत की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज व चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर क्या होगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें दर दी हुई है पांच प्रतिशत और समय दिया हुआ है टाइम दो वर्ष। हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है दोस्तों साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, इस ट्रिक को अप्लाई करेंगे।
अंतर बराबर है मूलधन गुणे दर बटे सौ गुणे में दर बटे सौ। ये सिर्फ दो साल के लिए है दोस्तों। इसके बाद हमें क्या करना है, इसके अंदर वैल्यू पुट करनी है और हमारा आंसर निकल जाएगा। जैसे मूलधन हमें दिया हुआ है कितना है बीस हजार, मल्टीप्लाई में आर हमारे पास है पाँच, बटे में आएगा सौ, फिर आर आ गया पाँच और बटे में आ गया सौ। ये दो जीरो से ये दो जीरो कट गई और ये दो जीरो से ये दो जीरो। इसे जब हम मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच को पाँच से मल्टीप्लाई किया पच्चीस, पच्चीस को दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ गया पचास, यानी अंतर हमारे पास आ गया दोस्तों पचास। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सी धनराशि है जिसका दस प्रतिशत की दर से दो वर्ष का साधारण तथा चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर पचहत्तर रुपये है। तो सबसे पहले हमें जो कुछ भी दिया है वो हमें नोट करना है। जैसे आर हमारे पास दिया हुआ है दस प्रतिशत, उसके बाद टाइम हमारे पास दिया हुआ है दो वर्ष और अंतर हमारे पास दिया हुआ है, अंतर हमारे पास है पचहत्तर रुपये। उसके बाद हमें सिर्फ ट्रिक अप्लाई करनी है। हमारी ट्रिक क्या थी, अंतर बराबर है मूलधन गुणा आर बटे सौ गुणा आर बटे सौ। अब हमारे पास अंतर कितना दिया हुआ है, अंतर है हमारा पचहत्तर रुपये is equal to में मूलधन हमें निकालना है, आर हमें दिया हुआ है दस, बटे में क्या रखेंगे सौ, मल्टीप्लाई में दस बटे सौ। ये जीरो से ये जीरो और ये जीरो से ये कट जाएगी। अब दोस्तों इसको जब हम इस तरफ लेकर आएंगे तो ये क्या हो जाएगा पचहत्तर सौ और ये इधर आ जाएगा, यानी P की वैल्यू हमारे पास आ गई पचहत्तर सौ, यानी हमारा मूलधन आ गया पचहत्तर सौ रुपये। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी व्यक्ति की आय में पहले बीस प्रतिशत कमी होती है तथा बाद में बीस प्रतिशत वृद्धि हो तो व्यक्ति की आय में कितने प्रतिशत वृद्धि या हानि होगी। तो इसके लिए हमारे पास एक बहुत ही अच्छी ट्रिक है। ट्रिक है हमारी, A plus B plus A into B बटे में सौ। बस अब इसके अंदर हमें सिर्फ वैल्यू पुट करनी है। तो सबसे पहले हमारे पास जो है वो क्या हो रहा है, बीस प्रतिशत की कमी, यानी ए हमारे पास हो गया बीस प्रतिशत की कमी। उसके बाद जो है दूसरा है बी जो है वो है बीस प्रतिशत की वृद्धि। कमी के लिए हम माइनस लगाएंगे और वृद्धि के लिए हम लगाएंगे प्लस। उसके बाद आ गया हमारे पास प्लस और ब्रैकेट शुरू। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, ए जो हमारा क्या है माइनस बीस, मल्टीप्लाई में क्या रखेंगे, बी हमारा क्या है प्लस का, तो इसे क्या रखेंगे बटे में क्या लगाना है हमें सौ। जीरो से जीरो, इस जीरो से ये जीरो कट गई और ये माइनस का है ये प्लस का है, तो ये आपस में माइनस हो जाएगा। और इसे जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ गया माइनस का चार, प्लस माइनस क्या हो जाएगा हमारे पास माइनस का चार, यानी चार प्रतिशत जो है उसे हानि होगी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी वस्तु के मूल्य में बीस प्रतिशत कमी तथा बाद में तीस प्रतिशत वृद्धि हो जाती है तो लाभ में क्या परिवर्तन होगा। तो हमें पता है कि हमारे पास एक ट्रिक है। ट्रिक दोस्तों क्या है, A plus B plus A into B बटे में क्या रखेंगे सौ। अब दोस्तों हमें सिर्फ वैल्यू पुट करनी है। सबसे पहले हमारे पास क्या हो रहा है, बीस की बीस प्रतिशत की कमी, तो उसे रखेंगे हम माइनस के लिए क्योंकि कमी हो रही है। दूसरा है हमारे पास तीस प्रतिशत की वृद्धि, तो प्लस का रखेंगे तीस प्लस, अब यही वैल्यू हमें यहाँ पर पुट करनी है माइनस बीस मल्टीप्लाई में क्या करेंगे तीस और बटे में रखेंगे सौ। इस जीरो से ये जीरो कट गई और इससे ये, इसे जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ गया माइनस का छः, और इसे जब हम करेंगे सॉल्व तो हमारे पास आ जाएगा तीस में से माइनस बीस चला जाएगा, हमारे पास रहेगा दस, प्लस माइनस हमारे पास हो जाएगा माइनस छः, दस में से छः निकल जाएगा तो हमारे पास रह जाएगा प्लस का चार, यानी चार की हो रही है वृद्धि यानी लाभ, उसे लाभ होगा चार प्रतिशत। अगर ये माइनस में आता तो हानि होती, अगर ये प्लस में आता है तो लाभ होता है। इस बार क्या हो रहा है, प्लस में आ रहा है तो हमारे पास हो गया लाभ। इस तरह से आप इसे सॉल्व कर सकते हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी परीक्षा में साठ प्रतिशत छात्र हिंदी में तथा सत्तर प्रतिशत छात्र अंग्रेजी में पास होते हैं तथा बीस प्रतिशत छात्र दोनों विषयों में फेल हुए, तो कक्षा में कितने प्रतिशत दोनों विषयों में पास हुए? तो सबसे पहले हमें एक डायग्राम तैयार करनी है जिससे कि हमें पूरा क्लियर हो जाए क्वेश्चन कि हिंदी के अंदर हमारे पास क्या है दोस्तों। हिंदी के अंदर हमारे पास हो रहा है साठ प्रतिशत छात्र जो है पास हुए हैं। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट आता है इंग्लिश का पोर्शन। इंग्लिश के अंदर हमारे पास सत्तर प्रतिशत पास हुए हैं और ये जो बीच में दिया गया है ये है बीच का पोर्शन जो दोनों के अंदर है, ये हमारे पास दिया हुआ है बीस प्रतिशत दोनों के अंदर क्या हुए हैं, फेल हुए हैं। तो इससे हमें पास निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सौ में से अगर बीस प्रतिशत फेल हुए हैं तो पास कितने हो गए दोस्तों, पास हो गए हमारे पास अस्सी प्रतिशत। अब दोस्तों तीनों क्वांटिटी हमारे पास क्या गई है पास की, ये भी पास, ये भी पास और ये भी पास। अब हमें किस तरह से सोल्व करना है, हमारे पास है हिंदी के अंदर साठ प्लस इंग्लिश के अंदर है हमारे पास सत्तर और ये जो है ये दोनों के अंदर है, इसलिए हम इसे क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो अब हमारे पास आ गया दोस्तों पचास प्रतिशत, यानी पचास प्रतिशत जो है वो क्या हुए हैं, दोनों विषयों के अंदर पास हुए हैं। इस तरह से आप इसे बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कोई धनराशि पांच वर्ष में दो गुनी हो जाती है तो कितने समय में आठ गुनी हो जाएगी? तो इसके लिए हमें दोस्तों सबसे पहले समय जो हमें दिया हुआ है उसे एक तरफ लिखना है। समय दिया हुआ है पांच वर्ष। पांच वर्ष में क्या हो रहा है, कितने गुनी हो रही है वो इस तरफ लिखना है। पांच वर्ष में हो रही है दो गुनी। उसके बाद हमें ये याद करना है, समय का पहाड़ा गुना की घात, ये है मोदी जी की मन की बात। अगर ये आपको याद है तो आप इस क्वेश्चन को एक झटके में निकाल सकते हैं। अब दोस्तों हमें क्या करना है, जितनी गुनी हमें चाहिए वो इस तरफ हमें बनानी पड़ेगी, यानी दो की पावर हम कितनी करें, दो की घात हम कितनी लगाएं कि हमें आठ गुनी मिल जाए। तो दो की घात हम अगर दो लगाते हैं तो हमारे पास आता है चार। अगर हम दो की पावर तीन लगाते हैं तो हमारे पास आता है आठ। यानी अब हमें क्या करना होगा, जो पांच का पहाड़ा है वो तीन तक पढ़ना होगा।
पाँच का पहाड़ा हम तीन तक पढ़ेंगे तो हमारे पास पहले आ जाएगा दस और फिर आ जाएगा पंद्रह, यानी पंद्रह वर्ष के अंदर जो है वो हमारी राशि है वो आठ गुना हो जाएगी। यहां से हमें ये है कि समय का पहाड़ा, समय का हमें पढ़ना है पहाड़ा, और गुना जो जितनी गुना हो रही है उसका हमें निकालना है घात। यहां से हम इसे पकड़ पाएंगे आसानी से। तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कोई धनराशि सात वर्ष में तीन गुनी हो जाती है तो कितने समय में दो सौ तैंतालीस गुने हो जाएगी। तो सबसे पहले जो हमें दिया हुआ है वो है समय। समय हमारे पास है सात वर्ष। कितने गुने हो रही है हमारे पास हो रही है सात वर्ष में तीन गुनी, और हमें चाहिए दो सौ तैंतालीस। तो हमें क्या करना है दोस्तों, समय का पहाड़ा और गुना की घात, यानी अब जितने गुने हो रही है उसकी हमें घात लगानी है जिससे कि हमें दो सौ तैंतालीस मिल सके। तो यहाँ पर पावर है एक, इसके बाद हम लगाएंगे तीन की पावर दो तो हमारे पास आ जाएगा नौ। तीन की पावर तीन अगर हम लगाते हैं तो हमारे पास आ जाता है सताईस। तीन की पावर चार हम लगाते हैं तो हमारे पास आ जाता है इक्यासी, और तीन की पावर हम लगाएंगे पाँच तो हमारे पास आ जाएगा दो सौ तैंतालीस। यानी अब सात का पहाड़ा हमें कितने तक पढ़ना है, पाँच तक। आप डायरेक्ट पढ़ सकते हैं इसे, सातों पांजा पैंतीस, यानी सात पांजे हमारे पास क्या आ गया पैंतीस, यानी पैंतीस वर्ष के अंदर जो है वो कितने गुने हो जाएगी राशि, दो सौ तैंतालीस गुने। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो को लाइक करें। और अगर आप चाहते हैं कि आप इस तरह की ट्रिक हमारे चैनल से और देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।
अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे कि हमारी नई नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और अगर आप इसी तरह की ट्रिकी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर रीजनिंग, जी के और मैथ्स की ट्रिकी वीडियो देख सकते हैं, जो कि एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हमने उसे बनाया है। Thank you for watching.